अस्सलाम वालेकुम जी। जी दूसरा सवाल PPC के अंदर जो इम्पोर्टेंट है इसी चैप्टर के अंदर वो ये है कि what is कत्ल and what are the different kinds of कत्ल। अब कत्ल क्या है ये आपको 299 जे में मिलता है, means causing death of a person. तो जब आप इसको स्ट्रिक्टली लेते हैं तो आप कहते हैं जी भी पर्सन के अंदर तो पर्सन इंक्लूड्स कंपनी, कॉरपोरेशन और बॉडी ऑफ पर्सनस भी है, लेकिन यहाँ पे है मींस कॉजिंग डेथ, और डेथ सेक्शन 46 में है कि डेथ का मतलब है death of a human being, ठीक है। तो यहाँ बेसिकली अगर आप कत्ल की डिफाइन करते हैं तो ये होगा causing death by human being of a human being, यानी causing death of human being by human being, यानी इंसान इंसान को मारेगा तो ये कत्ल होगा। वो कंपनी और एसोसिएशन और बॉडी ऑफ पर्सन सेक्शन 11 में पर्सन की डेफिनेशन है, लेकिन जब आप डेथ का वर्ड यूज़ करते हैं तो 46 में उनको वो फिर ज़ाहिर निकल जाएंगे, फिर ह्यूमन बीइंग रह जाएंगे। अगला फिर से इसके अंदर ये सवाल आता है कि भाई इसके अंदर फिर किस्में कौन सी हैं। चार से छः किस्में आप इसको कह सकते हैं। नंबर एक कत्ल अमद, कत्ल बिसबाब, कत्ल ख़ता, कत्ल शबीह अमद, कत्ल अंदर इकराए ताम और इकराए नाकस। तो ये छः किस्में आप इसको बना सकते हैं। पहला कत्ल अमद क्या है? कत्ल अमद सेक्शन 300 के अंदर तीन तरीकों से होगा। Number one, whoever with the intention of causing death causes the death of another person, यानी इंटेंशन थी मारने की और उसने मार दिया। मेरी इंटेंशन थी किसी को मारने की, मैं कलाशनिकोव लिए उसके ब्रस्ट मारा, सीने पे मर गया, ये कत्ल अमद सिंपल जो आमतौर पे होता है। नंबर दो, अब यहाँ उसकी इंटेंशन, दूसरे में उसकी इंटेंशन कॉजिंग डेथ की नहीं है, वो बॉडीली इंजरी की है। अब यहाँ दूसरे में whoever, उसी तरह शाह शामिल पढ़ेंगे, with the intention of causing bodily injury to a person by doing an act which in the ordinary course of nature is likely to cause death, causes the death of another person is said to cause कत्ल अमद। और दूसरे में क्या है कि with the intention of causing bodily injury, अब यहाँ उसकी नीयत उसको जान से मारने की नहीं है, उसको डेथ कॉज करने की नहीं है, उसकी इंटेंशन है बॉडीली इंजरी करने की, और वो करता क्या है, by doing an act which in the ordinary course of nature is likely to cause death. Act ऐसा इस्तेमाल करता है, वेपन ऐसा इस्तेमाल करता है कि आम हालात में मौत वाक़या हो सकती है और वो हो गई, तो ये भी कत्ल अमद है। मसलन इसकी मिसाल, एक बंदा, मैं किसी को कहता हूँ इसको मैंने मज़ा चखाना है, इसको जान से नहीं मारना, मैंने उसको बॉडीली इंजरी करनी है, तो मैं गोली मार देता हूँ राइफल से उसकी टांग के ऊपर। अब वो टांग के ऊपर, अब जाहिर है मेरी इंटेंशन अगर उसको जान से मारने की होती तो मैं सीने या सर पे मारता, मैं उसके पैरों पे मार रहा हूँ, मैं उसकी टांग पे मार रहा हूँ, तो इसका मतलब है मेरी इंटेंशन उसको बॉडीली इंजरी करने की थी और मैंने कर दी।
और वो मर गया। अब Law के अंदर ये भी कत्ल अमद है अगर वो मर गया। क्यों? क्योंकि मैंने वो एक्ट या वेपन ऐसा इस्तेमाल किया है जिसके अंदर ऑर्डिनरी हालात में मौत वाक़ हो जाती है और वो हो गई। जिस तरह मैंने आपको कहा कि अगर आप किसी को गोली मारेंगे, उसके थाइस के ऊपर मेजर वेन्स है और वो टांग के ऊपर भी है, वो कट गई और ज़ाहिर है वो कट गई है तो वो जिस तरह एक वेन होती है दरमियान से कट गई, वो तो फ़ौरन डिसलोकेट हो जाती है। आप हॉस्पिटल लेके जाएंगे तो वो जितने भी चंद लीटर खून है वो तो रास्ते में ब्लीड हो जाएगा, और वो हो गया और वो मर गया। तो मैं आपको ये कल को ये प्ली नहीं ले सकता कि भाई मेरे जान से मारने की नीयत नहीं थी, मैंने तो एक ही फायर किया था और मैंने उसकी टांग पे किया था, थाई पे किया था, बड़ा करीब से किया था, सर पे नहीं किया, सीने पे नहीं किया। तो Law ने इसको भी कत्ल अमद कहा, चूँकि आपने वो वेपन या एक्ट इस्तेमाल किया है, ऐसा किया है जिसमें आम हालात में मौत वाक़ हो सकती है और वो हो गई, ये भी कत्ल अमद। या एक और इसकी मिसाल है, आप कहते हैं इसकी टांग काटनी है, तो आप उसकी आरी, दो बंदे पकड़ते हैं, एक बंदा आरी से उसकी टांग काट देता है, तो टांग कटी और ज़ाहिर है उसकी वेन, और आप फ़ौरन भाग गए, तो वो उससे ब्लीड हॉस्पिटल लेके जाने लगे या वहीं ब्लीडिंग हुई, वो मर गया। तो इसको भी कत्ल अमद ही कहेंगे कि आपने एक्ट वो इस्तेमाल किया, वेपन वो इस्तेमाल किया, चूँकि ये इस्टेब्लिश्ड है कोर्ट्स के अंदर, तो ये क्वेश्चन ऑफ फैक्ट है। वैसे तो ये हर केस के अंदर केस टू केस वेरी करेगा कि इन हालात में मौत वाक़ होती है, अगर आम हालात में हो जाती है और वो हो गई तो ये कत्ल अमद है। अब आगे तीसरा, or with the knowledge that his act is so imminently dangerous that it must in all probability will cause the death of another person, causes the death of another person, then it is also a कत्ल अमद। तो यहाँ इसका तीसरा हिस्सा, अब यहाँ क्या है ना, यहाँ उसकी डेथ कॉज करने की इंटेंशन है, जिस तरह वन पहले हिस्से में है, यहाँ ना ही उसकी intention to cause bodily injury है जिस तरह दूसरे में है, यहाँ उसको सिर्फ नॉलेज है, उसको नॉलेज है कि इसका एक्ट इतना डेंजरस है कि इसके लिए ये मौत वाक़ कर सकता है और वो हो गई, तब भी ये कत्ल अमद है। जिस तरह आप आईसीयू में जाएं, आप कहते हैं ये बंदा बैठा है, आपने क्या किया, आपने उसका ऑक्सीजन मास्क उतारा और भाग गए। अब ना आपने उसका गला घूंटा, ना आपने उसे चाकू मारा, ना आपने उसे गोली मारी, आपको नॉलेज था कि ये आईसीयू में है, खाली मेरा एक्ट इसका ऑक्सीजन मास्क उतारने से ये होगा कि ये दो मिनट में मर जाएगा। आपने आहिस्तगी से उसका मास्क उतारा मास्क उतारा और कमरे से बाहर चले गए। दो मिनट बाद उसे ऑक्सीजन, वो बंदा ज़ाहिर है बेहोश था, तो वो ज़ाहिर है उससे ऑक्सीजन नहीं मिली, वो मर गया। ये भी कत्ल अमद है। तो ये कत्ल के अंदर, कत्ल अमद के अंदर तीन सौ दो, तीन सौ में उन्होंने तीन तरीके बयान किए कि इन तरीकों से अगर आप कोई करोगे कत्ल तो वो कत्ल अमद कहलाएगा। विद द इंटेंशन ऑफ, पहला with the intention of causing death, causes the death, it is a कत्ल अमद। With an act or with weapon which in the ordinary course of nature is likely to cause death, and you causes the death of another person, it is also a कत्ल अमद। और तीसरा, with the knowledge that your act is so imminently dangerous that it in must in all probability will cause the death of another person and you causes the death, it is also a कत्ल अमद। तो ये तीन इंग्रेडिएंट है कत्ल के कि इनमें से किसी तरीके से भी आप कत्ल करोगे तो 300 में उन्होंने ये बताया। अब 301 में एक और है। अब यहां तो आपको पता है आप एक को मारना चाहते हैं, एक को मारना चाहते हैं, आपने एक को सीने में गोली मार दी, आप एक को मारना चाह और वो मर गया, आप एक को मारना चाहते हैं उसकी टांग पे गोली मारी और वो उसकी ताब ना लाते हुए मर गया, ये भी कत्ल अमद। और तीन में आप एक को मारना चाहते हैं और एक के बारे में आपको नॉलेज है कि इसका एक्ट जो है वो इतना डेंजरस है, ऑक्सीजन मास्क उतारा और वो मर सकता है और वो मर गया। अब 301 में चौथी क्या चीज़ है, वो कहते हैं कि आपने 300 में तो एक पर्टिकुलर बंदे को मारना चाहते हैं और वो इन तरीकों से मारा और वो मर गया। यहाँ है कि आप मारना एक को नहीं चाहते हैं, मर भी गया, गोली एक को सीने पे मारना चाहते हैं, लग बी के सीने में गई, जिसकी आप ना चाहते हैं, बल्कि हो सकता है आपका रिश्तेदार ही हो, हो सकता है आपका दोस्त ही हो, तो आप ये कल को नहीं कह सकते कि मेरा तो इसके साथ कोई गरज ही नहीं, मैं तो ए को मारना चाहता था, मर भी गया। तो ए को मारना चाहते हैं, बी मर गया, ए के टांग में गोली मारना चाहते हैं, बी के लग गई, सी के मास्क उतारना चाहते हैं, ए का मास्क उतारना चाहते हैं, लेकिन वो अंधेरे में पता नहीं चला, आप बी का मास्क उतार बैठे, तो ये चौथी कैटेगरी है। तो 301 में कहा ये भी कत्ल अमद है। तो यहाँ इसको एक पहली किस्म कत्ल अमद की और इसकी जो पनिशमेंट्स हैं ये आपको 302 में जाएंगी। और यहाँ 302 की अगर आप डिटेल में जाते हैं तो इसके ऊपर अलग से भी सवाल है कि उसकी जो पनिशमेंट्स हैं वो क्या है, कितनी है। पहला तो डेथ एज किसास है, यानी 302 ए में अगर वो जो उसका जो एविडेंस का मयार 304 रेड विद आर्टिकल 17 और 3 क्यू एस ओ का पूरा होगा तो आप पनिशमेंट विद किसास होगी। डिटेल में जाएंगे कैसे वो, चूंकि इसके ऊपर क्वेश्चन को हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं लिहाजा मैं डिटेल में नहीं जा रहा। नंबर दो, punish with death or imprisonment for life as ताज़ीर having regard to the facts and circumstances of the case if the proof in either of the forms specified in 304 is not available। यानी अगर तो वो प्रूफ 304 वाला किसास वाला नहीं है तो आप 302 बी में जाते हैं, ताज़ीर में जाते हैं, और डेथ एज ताज़ीर या लाइफ इंप्रिजनमेंट एज ताज़ीर। अब ये भी एक सवाल आगे आएगा और मैंने जिस तरह बताया कि पनिशमेंट के ऊपर एक पूरा सवाल है तो आप इसके भी अंदर डिस्कस करते हैं, एक ही डिटेल में जाएंगे कि कौन सी सिचुएशन है कि जब किसास का जो मयार है एविडेंस का वो पूरा होता है, और बी में आप ये सवाल फिर इसकी डिटेल में जाते हैं कि किन केसेस में आप डेथ की बजाय लाइफ इंप्रिजनमेंट देते, दे सकते हैं, और अगर लाइफ इंप्रिजनमेंट देते हैं तो कौन से मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस हैं, कौन से एक्सटेन्यूएटिंग सर्कमस्टांसेस हैं जिनको आपने बताना है क्या ये उसकी जज की स्वीट विल पे है कि नहीं। 302 बी में मैं चाहूँ तो डेथ दे दूँ, मैं चाहूँ तो लाइफ इम्प्रिजनमेंट दे दूँ, ऐसा नहीं। इसके ऊपर मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस हैं जिसका ये ऊपर एक अलग से सवाल आएगा और हम उसको फिर इसकी डिटेल में जाएंगे। और सी में है punishment by the decision which may extend to 25 years, लेकिन 10 से कम नहीं होगी और 25 साल से ज़्यादा नहीं होगी। इसके अंदर फिर से ये सवाल है कि उसके where according to the injunction of Islam the punishment of punishment of qisas is not applicable, कि ये वहाँ होगी 302 बी कि जहाँ जो है वो किस्सा इंजंक्शन ऑफ इस्लाम के मुताबिक किसास एप्लीकेबल नहीं है। पहले इसकी और इंटरप्रिटेशन होती थी, बाद में और इंटरप्रिटेशन आई, और जहाँ किसास एप्लीकेबल नहीं है ये आपको फिर 306 7 वगैरह में जाना पड़ेगा। इसके अंदर वो जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई वहाँ उन्होंने कहा कि यहाँ उसकी डिटेल है। तो मैंने जिस तरह बताया कि 302 बी की डिटेल में जाना एक अलग से एक सवाल है, इसलिए मैंने आपको बताया कि इसकी डिटेल में हम इसलिए नहीं इस वक्त जा रहे हैं कि हमारा क्वेश्चन इस वक्त यही है कि आप डिस्कस करो कत्ल को, उसकी काइंड्स को, और उसके अंदर कत्ल आमद को डिफाइन करो, उसके इंग्रेडिएंट निकालो, उसकी इलस्ट्रेट करो और उसकी पनिशमेंट दे दो। डिटेल में अभी चाहे मत जाओ। अब आगे आ गया दूसरा आपका, जिसके अंदर इसकी दूसरी किस्म है, वो क्या है कत्ल शबीह अमद 315 में। शबीह किसे कहते हैं? शबीह कहते हैं सूरत, यानी नज़र आएगा कत्ल अमद की तरह लेकिन है नहीं। अब इसके अंदर क्या है, इसका फ़र्क 302 का जो दूसरा हिस्सा है उसके साथ ही है। दूसरे हिस्से में मैंने क्या कहा कि वहाँ उसकी डेथ काज करता है एक शख्स विद एन एक्ट और वेपन से, जिसमें आम हालात में मौत वाक़या हो जाती है और हो गई, तो वो है कत्ल अमद। और इसके अंदर क्या है कि वो एक्ट या वेपन वो इस्तेमाल करता है जिसमें आम हालात में मौत वाक़या नहीं होती लेकिन वो हो गई। जिस तरह मैंने किसी को मुक्का मारा, उसकी कानपट्टी पे लगा, वो मर गया। अब मेरी इंटेंशन थी उसको हार्म देने की कि मैं उसको समझ सकता हूँ हार्म दूँ बॉडी या माइंड के ऊपर, मैंने उसके सर पे मुक्का मारा, अब मेरी इंटेंशन थी हार्म दूँ, लेकिन उसकी कनपट्टी पे लगा और वो मर गया। मैंने कहा इसको मैं छड़ी मारता हूँ, छोटी सी छड़ी थी, मैंने ज़ोर से मारी, उसकी कनपट्टी पे लगी, वो मर गया। या मैंने छड़ी मारी, उसके बॉडी के नाजुक हिस्से पे लगी, वो मर गया। अब मेरी यहाँ इंटेंशन थी only intention to harm, whoever with intention to harm body और माइंड पे, और वेपन भी ऐसा था कि इन हालात में जिनके आम हालात में मौत वाक़या नहीं होती और वो हो गई। मैंने किसी को पत्थर मारा छोटा सा, कनपटी पे लगा, मर गया। तो whoever with the intention to cause harm to the body or mind of any person causes the death of that or any other person by means of a weapon or an act which in the ordinary course of nature is not likely to cause death is said to commit qatl amd। जो मैंने आपको मिसाल दी, ये एक मेरी प्रैक्टिस के दौरान एक केस था जिसके अंदर एक शख्स ने पत्थर बाट मारा आधा किलो का या किलो का सब्जी वाले ने, और अपने गाहक को मारा, उसकी कनपटी में लगा, वो मर गया।
और उसके अंदर वो 302, पुलिस ने तो 302 ही लगाना है पहले, लेकिन एविडेंस आई और अदालत ने 316 में उस वक्त जो इसकी पनिशमेंट थी दियत और imprisonment may extend to 14 year होती थी, आज है दियत और imprisonment which may extend to 25 year। तो उस केस के अंदर उन्होंने दियत और 14 साल उसको सज़ा दी और उन्होंने कहा बाट जो है इससे आम हालात में मौत वाक़ नहीं होती और वो हो गई है, लिहाजा मैं 302 में नहीं इसको 316 में दे रहा हूँ और ये है। तो इसका फ़र्क उसके साथ है 302 बी के दूसरे इंग्रेडिएंट के साथ, और फ़र्क क्या है? सिर्फ वेपन और एक्ट का। मैंने मुक्का मारा, मैंने छड़ी मारी, मैंने पत्थर मारा, इंटेंशन थी खाली हार्म देने की, लेकिन उसके नाजुक हिस्से पे लगा, वो मर गया, तो ये कत्ल अमद नहीं कत्ल शबीह अमद होगा और ये 316 में आएगा और उसकी पनिशमेंट मैंने आपको बता दी। और 317 में है कि जो ऊपर वाले 302 में और 317 16 में जो कन्विक्टेड होगा उसको विल में या लीगल एयर अगर होगा तो उसको जो है उसमें हिस्सा नहीं मिलेगा, ज़ाहिर है ये उन्होंने डिबार किया 317 में। तीसरी किस्म कत्ल ख़ता। अब पहले जो दो किस्में थी उसके अंदर हमने पढ़ा, उसके अंदर इंटेंशन का एलिमेंट था, ए में भी इंटेंशन थी डेथ की या इंजरी की, हार्म की, कत्ल शबीह अमद में भी इंटेंशन थी, लेकिन कत्ल ख़ता में ना इंटेंशन थी किसी को डेथ काज करने की, ना इंटेंशन थी हार्म काज करने की, लेकिन अगले की आपने डेथ कॉज कर दी। किस ज़रिए से? दो ज़रिए से, मिस्टेक ऑफ एक्ट से या मिस्टेक ऑफ फैक्ट से। यानी यहां आपकी कत्ल ख़ता के अंदर ना डेथ काज करने की इंटेंशन है ना हार्म काज करने की है, लेकिन आपने उसकी डेथ कॉज कर दी। कैसे? अपनी मिस्टेक से, मिस्टेक एक्ट की या मिस्टेक फैक्ट की। मैंने हिरन को मारना था, वो मैंने गोली चलाई, मेरे पास लाइसेंसी बंदूक है, वो हिरन की बजाय एक मिस हुआ, उस वक्त मुझे किसी ने कोनी मार दी, बंदूक का रुख चेंज हो गया और वो बंदे को लग गई, ये मिस्टेक ऑफ एक्ट है, ये कत्ल ख़ता हो गया। एक और मिस्टेक ऑफ फैक्ट, मैं एक शख्स को सुअर समझा था, मैं उसके पीछे गया, मैंने उसके ऊपर गोली चलाई, दूर से नज़दीक गया तो वो सुअर नहीं था, उसकी खाल पहने हुए एक बंदा फसलों में खेतों में काम कर रहा था, वो बंदा था। ये मिस्टेक ऑफ फैक्ट हुआ, तो ये मेरे मिस्टेक ऑफ फैक्ट से मैंने बंदा मार दिया। ना इंटेंशन कत्ल करने की थी, ना इंटेंशन उसकी डेथ लेने की थी, ना उसको मैंने हार्म पहुंचाना था, मेरी ख़ता हुई। वो ख़ता जो वो थी या मिस्टेक ऑफ फैक्ट की थी या मिस्टेक ऑफ एक्ट की थी, तो ये है कत्ल ख़ता। उसकी definition, whoever without any intention to cause death, यानी मैंने बताया ना डेथ कॉज करने की इंटेंशन है और हार्म की, to any person causes the death of any other person either by mistake of act or by mistake of fact is to commit कत्ल ख़ता। और उसकी पनिशमेंट है मैंने बताई, उसकी पनिशमेंट पर कत्ल ख़ता, whoever commits कत्ल ख़ता शैल बी लायबल टू दियत, खाली दियत है। और अगर उसके अंदर प्रोवाइजो में कहा कि आपका जो एक्ट है वो रैश और नेग्लिजेंट है, ये साबित हो जाए तो दियत के साथ पाँच साल आपको सज़ा ऐड हो जाएगी। और साथ ही आपने अगर जो ये आपने टेन ईयर्स है, अगर वो अगर आपने रैश एंड नेग्लिजेंट ड्राइविंग से कत्ल किया है तो वो फिर उसकी जो है टेन ईयर है तीन सौ बीस के अंदर। तो ये है आपकी कत्ल ख़ता और कत्ल ख़ता की पनिशमेंट। अगला आखिरी है कत्ल बिसबब, यानी आप अब यहाँ भी इंटेंशन है आपकी, ना इंटेंशन है आपकी डेथ काज करने की, ना है इंटेंशन अगले बंदे को इंजर करने की, लेकिन आपने एक अनलॉफुल एक्ट किया, वो अनलॉफुल एक्ट काज बन गया, वजह बन गया किसी की मौत का, तो ये आपका कत्ल बिसबब कहलाएगा। यानी whoever without any intention to cause death, आपकी डेथ काज करने की इंटेंशन नहीं है और ना ही हार्म करने की है, डज एनी अनलॉफुल एक्ट, लेकिन आप अनलॉफुल एक्ट करते हैं which becomes the cause of cause for the death of another person, उसकी वजह बन गया, आपका अनलॉफुल एक्ट उसकी वजह बन गया। जिस तरह मिसाल है, आपने रात को गली खोद दी अपने घर के बाहर और ना बल्ब लगाया, ना कोई ऐसी चीज़, ना उसकी परमिशन ली। जब आपने गली खोदने की किसी से परमिशन नहीं ली और उसका जो सेफ्टी मेजर्स हैं वो नहीं किए, और एक बंदा रूटीन में गुजरा और वो गुजरा, उसकी गर्दन उसके अंदर उसकी गर्दन का मोहरा हिला, वो मर गया। आपने बिजली चोरी की, अनलॉफुल एक्ट किया, उसके साथ वो नंगी तार थी, किसी का हाथ आया, मर गया। अब यहाँ आपकी ना इंटेंशन टू काज डेथ थी, ना इंटेंशन टू काज हार्म थी किसी को, लेकिन आपने एक अनलॉफुल एक्ट किया और वो अनलॉफुल एक्ट किसी की मौत का सबब बन गया, ये कत्ल बिसबब है। और इसके अंदर जो है वो शैल बी लाइबल टू दियत है, लेकिन ये नॉन बेलेबल है और ये तीन सौ बाईस में है। ये चौथी किस्म। और पांचवी किस्म जो मैंने आपको बताई वो है आपका जो कत्ल अंडर इकराह ताम है और अंडर इकराह नाकस है। ये आपको आगे तीन सौ तीन में है कि कत्ल अंडर इकराह ताम ये क्या होता है, ये आपने पढ़ लिया था इकराह ताम। और वहाँ मसलन मैं किसी को कहता मैं तुम्हें जान से मारने लगा हूँ, उसको मारो, मैं तुम्हारी बीवी से रेप करने लगा हूँ फौरन उसको मारो, मैं तुम्हारी फूफी के साथ जिना करने लगा हूँ उसको मारो। तो अब आपने उसके ऊपर एक ऐसा इकराह डाला और उसने वो कत्ल कर दिया। अब यहाँ दो है कत्ल करने वाले, एक जिसने उसके ऊपर ड्यूरेस डाला और एक है जिसने आगे कत्ल किया। अब दोनों की पनिशमेंट अलग अलग है। अब यहाँ पे कि हुएवर कमिट्स कत्ल, अब वहां जिसने कत्ल किया अंडर इकराह ताम shall be punished with imprisonment for a term which may extend to 25 years but shall not be less than 10 years। अब यहां अगर अंडर इकराह ताम उस शख्स ने कत्ल कर दिया जिसको मैंने ये इकराह डाला, तो उसने क्योंकि कत्ल किया है लेकिन अंडर इकराह ताम किया है, तो थोड़ी सी उसकी बचत होगी कि उसको सज़ा 10 से 25 साल तक मिलेगी, क्योंकि उसको अपनी जान का फिक्र था, उसको अपने स्पाउस की जान का फिक्र था, अपने बीवी बच्चों की जान का फिक्र था, तो इसलिए उसने कत्ल किया, लेकिन वो बिल्कुल बच नहीं जाएगा क्योंकि उसने जान ली है, लेकिन उसकी क्वांटम ऑफ जो पनिशमेंट वो थोड़ी सी लॉ मेकर ने कम कर दी। उन्होंने कहा इसको सजा दे दो 10 से 25 साल के दौरान। एक, अब मैंने उससे अंडर इकराह ताम कत्ल करवाया, अब मैंने जो कत्ल करवाया है मुझे अदालत ने कहा, कोर्ट लॉ मेकर ने कहा इसको सजा पूरी देनी है जो कत्ल की है, जो कत्ल ये करवा रहा है, कत्ल अमद है तो वो कत्ल अमद की, तो जो अंडर इकराह ताम कत्ल करवाता है उसको पूरी सजा, और जो करता है उसको 10 से 25 साल की सजा। और दूसरा है जो कत्ल अंडर इकराह नाकस करता है, मैंने तुम तुम्हारी पिटाई करूंगा, मैं तुम्हें किसिंग करूंगा, मैं तुम्हारे जो है एम्ब्रेसिंग करूंगा, तुम्हारी बीवी या बहन के साथ एम्ब्रेसिंग करूंगा, तो ये अंडर इकराह नाकस वो करेगा। ये तो छोटे छोटे इकराह हैं, तो लॉ मेकर ने कहा उसे बर्दाश्त करने चाहिए। अगर इन इकराह के अंडर वो किसी का कत्ल करेगा अब उसको नहीं बख्शा जाएगा, उसको पूरी सजा मिलेगी कत्ल की। और मैंने जो अंडर इकराह नाकस कत्ल करवाया, भाई मेरा तो थोड़ा सा ही था ना जुर्म, मैंने तो यही कहा ना पिटाई करूंगा, मैंने तो यही कहा ना किसिंग करूंगा, मैंने तो यही कहा ना आपकी बीवी के साथ एम्ब्रेसिंग करूंगा, लिहाजा मेरा जुर्म इतना नहीं है तो मुझे जो सजा मिलेगी मे एक्सटेंड टू टेन नहीं, मे एक्सटेंड टू, वो एक साल भी हो सकती, दो साल भी, दस साल भी, तो ये दस साल तक जा सकती है। तो ये याद रख लें कि अंडर इकराह ताम दो बंदे, मैं करवाता हूं और आगे करता है, तो जो करवाता है उसको पूरी सजा और जो करता है उसको 10 से 25 साल, और अंडर अंडर इकराह नाकस जो करवाता है उसको 10 साल तक और जो करता है उसको पूरी की पूरी सजा। ये है आपका 303 में कत्ल अंडर इकराह ताम और इकराह नाकस। आज हमने इसके अंदर छोटे से एक लेक्चर के अंदर ये देखने के बाद कि PPC को किस तरीके से आपने हैंडल करना है, उसके अंदर किन चीज़ों का ख्याल रखना है, उसके कितने पार्ट्स बनाने हैं, और फिर हमने इसके जो सेकंड पार्ट है उसके अंदर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, आसान था इसलिए मैंने कहा कि वो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो ये हम इस तरह उसके छोटे छोटे सवाल करेंगे विद रेलिवेंट प्रोविजंस करेंगे और इस तरह उसकी डिटेल में जाते जाएंगे। इस तरीके से आपका कोई रेलिवेंट प्रोविजन नहीं रहेगी, कोई छोटा सा सवाल भी नहीं रहेगा, और हम इसको पीस मील में छोटे छोटे हिस्सों में, चूंकि हाई कोर्ट का जो तरीकाकार है वो यही है कि या वो प्रपोजिशन देता है या वो छोटा सा सवाल कहीं से भी शुरू कर लेगा। तो लिहाजा जब छोटे छोटे सवाल आपके जहनों में होंगे विद कंसेप्चुअल क्लैरिटी, तो आप इस काबिल होंगे कि इसको बड़े अच्छे तरीके से करें। तो इंशाल्लाह आगे हम जाएंगे और इसके अंदर एक जो 302 के अंदर पूरा उसकी पनिशमेंट का है कि मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस क्या क्या है, 302 बी में, 302 ए जहां होगी डेथ एज किसास किन सूरत हाल में होगी, 302 बी में किन सूरत हाल में होगी, मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस कौन से हैं, 302 सी में किन हालात में होगी, उनकी जो नई नया केस Law है उसके तनाजर में विद डिटेल जाएंगे। लेकिन हमारा ये पहला सवाल था जहां हम इसको कत्ल और उसकी छः काइंड्स तक हमने आपको महदूद रखा। होप कि आपको समझ आएगी। इंशाल्लाह हम आगे फिर इसको डिटेल में लेके PPC को जाएंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।